पानी सेहत के लिए बेहत जरूरी होता है लेकिन बरसाथ के मौसम में कुछ सावधानिया जरूरी है बारिश के मौसम में कई बीमारियां दस्तक देती हैं और ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि बारिश के मौसम में आपको पानी पीते समय क्या साफधानिया बरतनी चाहिए क्योंकि इस मौसम में पीने का पानी भी आपको बीमार बना सकता है अगर आप हर रोज भरपूर मात्रा में पानी का सेवन करते हैं तो आप कई तरह की बीमारियों और रोगों से बच सकते हैं लेकिन अगर आप दूशित पानी का सेवन करते हैं तो यही पानी आपको गंभी रूप से बीमार बना सकता है खराब पानी पीने की वज़ा से आप कई तरह की बीमारियां और संक्रमड की चपेट में आ सकते हैं खासकर बारिश के मौसम में आपकी छोटी सी लापरवाही भी आपके लिए बहुत बड़ी समस्या बन सकती है तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि बारिश के मौसम में रोगों और संक्रमड से बचने के लिए आपको पानी का सेवन कैसे करना चाहिए बारिश के मौसम में पीने के पानी की समस्या बारिश के मौसम में बैक्टीरिया, फंगस और यीस्ट तेजी से पनपते हैं यही बैक्टीरिया अगर आपके खाने पीने की चीजों के साथ आपके पेट में चले जाएं तो संक्रमण की वज़ा बन सकते हैं। ऐसे संक्रमण के आम लक्षन बुखार, खासी, दस्थ, पेट में दर्ध, गले में दर्ध होते हैं। इसलिए इस मौसम में पीने के पानी को लेकर आपको जादा साफधानी बरतने की जरूरत होती है। पानी को उबाल कर पिएं। अगर आप हैंड पंप, समर सेवल, कुवा, नदी या किसी भी सीधे श्रोत का पानी पीते हैं तो इससे आपको संक्रमण होने का खत्रा जादा हो सकता है। ऐसे में आप पानी को किसी बड़े बरतन में तीन घंटे के लिए भरकर रग दें। फिर जब पानी में घुले अपसिष्ट पदार्थ या दूशित पदार्थ नीचे बैठ जाएं तो उपर का पानी धीरे धीरे निकाल लें और इसे उबाल कर ही पिएं। और अगर फिर भी पानी गंदर दिखाई दे रहा है तो इसे बिलकुल ना पिएं। अब आपको बताते हैं पानी पीते वक्त किन बातों का खास खयाल रखना चाहिए। आपको एक दिन में कम से कम 2-5 लीटर पानी जरूर पीना चाहिए। बारिश के मौसम में प्यास थोड़ी कम लगती है लेकि शरीर में पानी की जरूरत कम नहीं होती। हर रोज सुबा उटकर एक लास ताजा या गरम पानी जरूर पीना चाहिए। इससे मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और शरी स्वस्त रहता है। एक बार में बहुत जादा पानी पीने से बशना चाहिए। आप दिन में थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें। खाना खाने के तुरंद बाद कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए। आपको खाना खाने से 30 मिनट पहले या कम से कम 45 मिनट बाद ही पानी पीना चाहिए। हेल्थ लाइफ की रिपोर्ट